तो दोस्तों, त्योहारों का समय आ रहा है और इन त्योहारों के समय में हम बहुत सी खरीदारियां करेंगे। और कभी क्या आपने ऐसा सोचा है कि इन खरीदारियों के बीच हम कुछ ऐसी खरीदी कर लें जो हमारे घर के वास्तु दोषों को दूर कर दे, हमारे घर में सुख समृद्धि और संपन्नता लेकर आ जाए, हमारे घर से और हमारे परिवार से परेशानियों को बाहर निकाल दे। जी हाँ, आज मैं आपको कुछ ऐसी तीन वस्तुएं बताने वाला हूं जिनको अगर हम इन त्योहारों के समय पे, चाहे नवरात्रि हो, चाहे धनतेरस हो, चाहे दीपावली हो, ऐसे समय में अगर हम घर लेकर आ जाएंगे तो हमारे घर से काफ़ी हद तक प्रॉब्लम्स बाहर हो जाएंगी और हम परेशानियों से भी बाहर आ जाएंगे। घर में सुख शांति और खुशहाली का वास होगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं सुभाष शर्मा चंडीगढ़ से लाल किताब के ज्ञान में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोगों को इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे दें जो कि दिवाली से जुड़ी हुई है। और दिवाली पर आप सभी लोगों के लिए माँ धनलक्ष्मी पोटली का आयोजन किया जाता है। आप सभी लोगों के घर ये माँ धनलक्ष्मी पोटली बनाई जाती है, पहुंचाई जाती है कि आप अपने घर के लॉकर में स्थापित कर सको और पूरे वर्ष आपके घर में माँ धनलक्ष्मी की कृपा बनी रहे। और किस तरीके से ये रखनी है, क्या है इसका प्रोसेस, ये सारा का सारा आपको बताया जाएगा। आप सभी लोगों के लिए ये धनलक्ष्मी पोटली अभी से बुकिंग ली जा रही है और नवरात्रों के समय में इसको अभिमंत्रित करके आपके घर भेज भी दिया जाएगा। ध्यान रखिएगा कि अगर मेरे नाम से कोई फ़ोन करता है या मेरी संस्था के नाम से फ़ोन करता है कि ऐसे सुभाष शर्मा जी की संस्था से हम बात कर रहे हैं, ना ही मेरी कोई संस्था है, ना ही मेरा कोई ऑफिस है। आप लोग सचेत रहिए, कहीं भी गलत चक्करों में किसी के ना फंसिएगा। तो दोस्तों, जैसा कि हमारे घर के हर एक हिस्से को वास्तु के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ वास्तु के अकॉर्डिंग कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो जाती है, जिसके कारण वास्तु दोष खड़े हो जाते हैं। और वो वास्तु दोष हमारे परिवार के लोगों पर, हमारी मानसिकता पर नेगेटिव प्रभाव डालना शुरू कर देते हैं। अगर इन त्योहारों के समय पे हम ऐसी वस्तु रख दें उन एरियाज़ में स्पेसिफिकली, तो हमारे घर के वास्तु दोष सही हो जाते हैं, जिनके कारण पैसों की दिक्कतें, बीमारियां, घर में क्लेश, ये सब चीज़ें सही हो जाती हैं। तो सबसे पहला नंबर आता है वास्तु, हर तरह के वास्तु को सही करने के लिए कामधेनु गाय का। जी हाँ, कामधेनु नाम से ही आप समझ गए होंगे, कामधेनु जो आपकी हर कामनाएं यानी कि हर इच्छाओं को पूर्ति करती है। आपके घर में नॉर्थ या नॉर्थ वेस्ट का जो हिस्सा है, इस हिस्से को अगर आप यहाँ पर कामधेनु गाय के स्टैचू को रख दें तो आपके घर के अनेकों अनेक जो वास्तु दोष क्रिएट हो रखे हैं वो यहाँ पर करेक्ट हो जाते हैं। और इसके साथ साथ देखिए, त्योहारों के समय पे आप जो मर्जी लाइए, इनके साथ साथ ये वस्तुएं ज़रूर लेकर आ जाइए, जिनसे कि काफ़ी हद तक आपकी लाइफ सॉल्व होना शुरू हो जाए। सेकंड चीज़ आती है, यानी कि दूसरी चीज़ आती है जो घर में धन की बरकत, घर में धन की वृद्धि, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स को दूर करती है, वो होती है कुबेर की मूर्ति। अब ये आप कुबेर की मूर्ति जैसे देख रहे हैं, ये पीतल की बनी हुई मूर्ति है और ऐसी मूर्ति आपको घर में नॉर्थ वेस्ट के हिस्से में रखनी है।
जो पैसा टिकता नहीं था, जो पैसा मैनेज नहीं होता था, घर में एक धन का रुकाव ठहराव नहीं हो पाता था, जमा नहीं कर पाते थे आप पैसों को, वही मैनेजमेंट आपकी सेटल होना शुरू हो जाएगी। क्योंकि धन कुबेर जहाँ भी होते हैं वहाँ पैसों की दिक्कतों को सही करते हैं। आप धन कुबेर चाहे तो घर में रखिए, चाहे अपने ऑफिस टेबल पे रखिए, आप कहीं भी रख सकते हैं, चाहे तो अपने पूजा स्थान में रखिए। आप रोज़ नमस्कार करिए, धूप दीपक जैसे आप अपने देवी देवताओं को पूजा करते हैं उस हिसाब से नित्य प्रतिदिन पूजा करिए। देखिए कैसे आपकी फाइनेंशियल प्रॉब्लम सॉल्व होना शुरू हो जाती हैं। चलिए अब तीसरे महा उपाय के बारे में बात करते हैं जो कि है उल्लू के। ये आप जो उल्लू देख रहे हैं, ये उल्लू पीतल से बने हुए हैं और उल्लू हमारे घर की हर तरह की नेगेटिव ऊर्जा को सोख लेते हैं, घर में नेगेटिव ऊर्जा आने नहीं देते हैं। ये नेगेटिव ऊर्जा क्या होती है? किसी की बुरी नज़र, किसी की हाय, किसी का किया गया कोई जादू टोना टोटका, कुछ भी ये चीज़ें जो करते हैं। और ख़ास कर ये त्योहारों का समय ही होता है जिस समय में तंत्र क्रियाएं की जाती हैं परिवार के लोगों के ऊपर। अब इन तंत्र क्रियाओं का असर क्या आता है, परिवार में किसी न किसी तरह के आपसी मतभेद रहते हैं, डिसअपॉइंटमेंट आपस में बनी रहती है, किसी तरीके से जो मिसमैच ऑफ थॉट्स होते हैं, पिता पुत्र बच्चों के बीच में एक फूट सी पड़ी होती है, घर में सुख शांति नहीं होती है, कहीं बीमारी लगी होती है, बीमारी के कारण धन नुकसान होता है। जब से घर में आए हो तब से मन की शांति उड़ गई है, तो समझ लीजिए कहीं ना कहीं नेगेटिव प्रभाव है। और ये नेगेटिव प्रभाव को दूर करने के लिए ही उल्लू के स्टैचू घर में रखने होते हैं। उल्लू जो कि माँ लक्ष्मी की सवारी के रूप में देखे जाते हैं और जहाँ पर उल्लू होते हैं वहाँ की धन की दिक्कतें तो सॉल्व होती ही होती हैं, साथ ही साथ सुख शांति भी बनी रहती है। आपको ये उल्लू के स्टैचू घर में वेस्ट डायरेक्शन में रखने हैं। आप ऐसे रखिए कि आपने ड्राइंग हॉल में रखिए और इनका मुंह जो होता है, फेस जो होता है, घर से बाहर की तरफ होता है, यानी कि जो लोग भी बाहर से आ रहे हैं उनको दिखाई दे कि आपके घर में उल्लू रखे हुए हैं, तो ऑटोमेटिकली जो भी नेगेटिविटी होती है ये उल्लू सोख लेते हैं। आपके ऑफिस वगैरह में कहीं पर आपके स्टाफ से नहीं बनती है, स्टाफ में कहीं प्रॉब्लम आती है, आपकी मशीनरी, आपकी सेल डाउन हो गई है, कुछ भी प्रॉब्लम हो गई है बिजनेस की, तो आप अपने बिजनेस टेबल पे ये उल्लू के स्टैचू रखिए। देखने में तो अच्छे लगेंगे ही लगेंगे, साथ में एक अलग से लुक आएगा और एक मेंटल सेटिस्फेक्शन, आपको पॉजिटिविटी महसूस होगी और पैसों की जो प्रॉब्लम खड़ी हो गई थी वो भी सही होगी। तो आपको ये तीन वस्तुएं बता दी गई हैं। इन तीन वस्तुओं का आपके घर में आने मात्र से काफ़ी पॉजिटिव इफेक्ट आएगा। आपके जो फाइनेंशियल प्रॉब्लम आ रही थी, जो भी दिक्कतें आ रही थी, इन त्योहारों की खरीदी के साथ-साथ इनको भी घर लाने से खुशहाली आएगी।
और ये मूर्तियाँ जितनी भी हैं सब प्राण प्रतिष्ठित एनर्जाइज की हुई हैं और इनके नेगेटिव इफ़ेक्ट्स जो निकल जाते हैं प्राण प्रतिष्ठा करने से, ताकि आपको पॉजिटिव इफ़ेक्ट्स आए। त्योहारों के खास मौक़ों के लिए ये तैयार करवाई गई हैं, इनको प्राण प्रतिष्ठा करवाया गया है ताकि आपके घर में आएँ तो पॉजिटिविटी ये लेकर आएँ। बाकी मिलते हैं नई जानकारी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए अपने सुभाष भाई को आज्ञा दीजिए। नमस्कार।